जिले में अपराधियों के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। अब अपराधियों को पुलिस का भी कोई खौफ नहीं है। शुक्रवार को रादौर में बिना नंबर बाइक सवार दो युवकों का पीछा कर रही पुलिस टीम पर बाइक सवार युवकों ने फायरिंग कर दी और मौके से फरार हो गए। गोली पुलिस गाड़ी में बैठे एसआई सतीश काम्बोज को लगी, जिसमें वह बुरी तरह से घायल हो गए। घायल अवस्था में साथ में मौजूद कर्मचारी उन्हें हॉस्पिटल में लेकर पहुँचे, लेकिन हालत गंभीर होने पर उन्हें यमुनानगर रेफर कर दिया गया है। सूचना पाकर पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र पाल, डीएसपी रादौर रजत गुलिया के अलावा CIA one inspector Narendra Kumar व सीआईए टू से राकेश कुमार मौके पर पहुँचे और मामले की छानबीन में जुट गए। घटना के बाद फरार हमलावरों की तलाश में पुलिस जगह जगह नाकेबंदी भी शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार रादौर थाने में तैनात एएसआई सतीश काम्बोज शुक्रवार को गश्त पर थे। जब वह बस स्टैंड के समीप से गुजर रहे थे तो उन्होंने बिना नंबर की एक बाइक पर दो नकाबपोश युवकों को देखा जो बैंक के बाहर खड़े हुए थे। संदिग्ध लगने पर उनके पास जाने लगे तो पुलिस टीम को देख युवक फरार होकर रादौरी रोड की ओर भाग निकले, जिसका उन्होंने पीछा किया और रादौरी रोड पर स्थित एफसीआई के गोदामों के पास जाकर उन्हें रुकने का इशारा किया, लेकिन नकाबपोश युवकों ने रुकने की बजाय एसआई सतीश काम्बोज पर दो फायर कर दिए, जिसमें एक गोली सतीश के पेट व बाजू में जाकर लगी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना को अंजाम देने के बाद बाइक सवार मौके से फरार हो गए। इस बारे में डीएसपी रादौर रजत गुलिया ने बताया कि संदिग्ध युवकों को देखकर पुलिस कर्मचारियों ने उन्हें रोकने का प्रयास किया था, लेकिन उन्होंने पुलिस कर्मचारियों पर ही गोलियाँ चला दी, जिससे उनका कर्मचारी सतीश काम्बोज घायल हो गया। हमलावरों को पकड़ने के लिए पुलिस ने चारों ओर नाकेबंदी शुरू कर दी है। वहीं हमलावरों की पहचान के लिए आसपास के सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले जाएँगे। उन्होंने कहा कि जल्द ही हमलावरों को पकड़ लिया जाएगा।
हमारी टीम पेट्रोलिंग पे थी तो नज़दीक पुराना बस स्टैंड उन्हें दो सस्पेक्टेड युवक मिल लगे, जिनके जिन्होंने मुँह पे परना लपेटा हुआ था और बाइक पे नंबर प्लेट भी नहीं थी, काले रंग की स्प्लेंडर थी। उन्होंने रोकने की कोशिश करी तो उन्होंने बाइक वहाँ से भगा ली और वो फिर बाज़ार से होते हुए रादौरी रोड की तरफ दौड़े। तो जब उनको रोकने की दोबारा कोशिश रादौरी रोड पर करी गई तो उन्होंने फायर कर दिया, जिसमें हमारे एक मुलाजिम को गोली लगी है, जो अभी फ़िलहाल गाबा हॉस्पिटल यमुनानगर में एडमिट है।
अब क्या कुछ कार्रवाई की जाएगी नाकाबंदी वगैरह?
नाकाबंदी वगैरह सब प्रॉपर सीलिंग प्लान इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। टीम्स जगह जगह सस्पेक्टेड आदमियों के लिए निकली हुई हैं राउंड अप करने के लिए, और अभी सारे एरिया की सीसीटीवी फुटेज खंगाली जाएँगी एंड अकॉर्डिंगली हम we will proceed.
जिला यमुनानगर में बदमाशों के हौसले पूरी तरह से बुलंद हो चुके हैं। पिछले एक माह में बदमाशों ने कई मारपीट व गोली चलाने की घटनाओं को अंजाम दे दिया है, लेकिन रादौर में हुए गोलीकांड से अब प्रमाणित हो गया है कि बदमाशों को अब पुलिस का कोई खौफ नहीं है। बेखौफ बदमाश पुलिस पर हमला करने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। ऐसे में लोगों को भी अपनी सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चिंता सता रही है। बता दें कि पुलिस प्रशासन की ओर से पिछले कई दिनों से बिना नंबर बाइक चालकों के खिलाफ अभियान चलाया हुआ है, जिसको लेकर चौक चौराहों पर बिना नंबर की बाइक सवारों को रोककर उनकी जाँच की जा रही है और उनके चालान किए जा रहे हैं। बिना नंबर बाइक सवारों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान का उद्देश्य बढ़ते क्राइम को रोकना ही है, लेकिन दिन दिहाड़े पुलिस पर गोली चलने की घटना से लोगों में दहशत का माहौल है। Bureau report, Navdesh time.